अप्रैल 2021 से Crowd1 ने अपने आप में ढेर सारे डेवलपमेंट किए हैं, जैसे Crowd1 प्लान में, सिस्टम में, Crowd1 साइट में काफ़ी सारे चेंजेस टाइम टू टाइम होते रहे हैं। उनमें से एक चेंजेस ऐसा था जो Crowd1 पिछले साल से करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उस पर जो है उतने तेज़ी से काम नहीं हो रहा था, या फिर जो है उस पर कंपनी को कोई आ, सही सफलता नहीं मिल रही थी। दोस्तों बात करते हैं Crowd1 withdrawal को लेके। कंपनी विड्रॉल को लेके पिछले साल से काम कर रही है, यानी कि पिछले साल कंपनी ने ये बोला कि हम वीज़ा कार्ड लेके आएंगे, लेकिन कोविड की वजह से वीज़ा कार्ड नहीं आया, ऐसा हमें जो है उनकी तरफ से मैसेज मिला। साथ ही साथ फिर बात मिल जाती है Crowd1 ने मल्टी वॉलेट को लेके आए, मल्टी वॉलेट अभी टाइमली नहीं हमारे साथ आया। लेकिन अब तीसरा पॉइंट ये निकल के आता है कि क्या Crowd1 ने अपनी सर्विस को सही किया, क्या Crowd1 के जो विड्रॉल्स हैं वो अभी टाइमली हो रहे हैं या फिर नहीं। आज की इस वीडियो में मैं आपको वो बताने वाला हूँ। वीडियो को लाइक कर दीजिए और Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे भी आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलती रहेंगी। दोस्तों ये बात की जाए Crowd1 withdrawal system को लेके, तो कंपनी ने रिसेंटली यहाँ पे अपने सी वन रिवॉर्ड को स्वैप कराने के बाद उसको डिसकंटिन्यू कर दिया है। साथ ही साथ हमारे एक पैसे को, यानी कि हमारे अकाउंट का मैक्सिमम पैसा जो है होल्डिंग अकाउंट के अंदर डाल दिया है, जो हमें दो साल के पीरियड के लिए हमारा लॉकअप में रहेगा। धीरे धीरे हमें उसमें से मिलता रहेगा, दो साल तक हमें वो हमें पूरा पैसा जो है वहाँ से रिकवर होगा। जैसे आप देख सकते हैं मेरे अकाउंट के अंदर करीब करीब साढ़े छब्बीस सौ डॉलर सॉरी साढ़े छब्बीस सौ यूरो जो है यहाँ पे लॉक है। लेकिन पिछले दिनों मैंने अपने अकाउंट से विड्रॉल किया और अब क्या जो है Crowd1 ने अपने विड्रॉल सिस्टम को ठीक किया है या फिर नहीं, देख लेते हैं। पिछले दिनों मैंने अपने अकाउंट से जो है विड्रॉल किया था और विड्रॉल मैंने करीब करीब तेरह अक्टूबर को लगाया। तेरह अक्टूबर को मैंने जब विड्रॉल लगाया तो ठीक मुझे यहाँ पे छब्बीस अक्टूबर को ये विड्रॉल मिल गया, यानी कि 25 अक्टूबर की रात को ही मुझे यहाँ पे रिसीव हो गया। फिर भी बात की जाए तो तेरह दिनों के अंदर मुझे यहाँ पे ये विड्रॉल हो गया था। दोस्तों तेरह दिनों में मुझे ये विड्रॉल यहाँ पे हुआ तो कंपनी ने अपने तरीके से विड्रॉल सिस्टम में सुधार किए हैं, यानी कि कंपनी में जो सिर्फ विड्रॉल सिस्टम के अंदर जो बहुत सारा ट्रैफिक आ रहा था उसको रोक दिया। ट्रैफिक जब रुक गया तो बहुत कम जो है प्रेशर रहा जब बाद में विड्रॉल्स हुए। तो अभी जो है टाइमली जो है विड्रॉल्स हो रहे हैं। अगर आप अभी विड्रॉल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मैंने एक और विड्रॉल लगाया है, देखते हैं अब ये कब तक आता है। और पुराना जो मेरा विड्रॉल रहा था वो 469 यूरो का था, अब जो विड्रॉल है वो 486 यूरो का है। देखते हैं अब ये विड्रॉल जो है कब तक आता है, जल्दी ही ये भी रिसीव हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं कहने की बात यह है कि Bitcoin Withdrawal को लेके Crowd1 ने अपने आप में चेंजेस किए हैं, लेकिन अब बड़े चेंजेस बाकी हैं मल्टी वॉलेट और वीज़ा कार्ड को लेके। जब तक हमें ये जल्दी ही यहाँ पे मल्टी वॉलेट की भी लॉन्चिंग हो जाएगी। बस इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। विड्रॉल को लेके कंपनी ने अपने आप को चेंजेस किए हैं, बाकी आगे आगे कंपनी भविष्य में ढेर सारे प्रोडक्ट की लॉन्चिंग करने वाली है, ढेर सारी जो है प्लानिंग कंपनी की है। देखते हैं आगे किस तरीके से जो है हमारे साथ ये इन्फॉर्मेशन का ऑफिशियली शेयर की जाएंगी। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। बाकी आ, अगर आपने कुछ पूछना है तो Telegram पे आ जाइए। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ।